चलिए आपके सामने एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन में कहता है आपको एमवी, एक बार पढ़ लीजिए क्वेश्चन आप, पढ़ लिया क्वेश्चन। यहाँ पे एमवी जो है, एमवी that is हमारा दो लाख दे रखा है, एफआर दे रखा है कितने हैं दो बावन। तो आप तो पता ही चल गया कि भैया एफ आर वन दे देता हूं मैं नाम, थोड़ा कैलकुलेशन मुझे समझ में समझाने में आसान हो जाता है और कोई रीज़न नहीं। इसके कंपेयर किससे करेंगे, एस आर, एस आर कितना है टू पॉइंट फोर लाख, ये दो बावन है, ठीक है टू पॉइंट फोर लाख। तो एक्सपेक्टेड रेंट जो आ जाएगा वो आ जाएगा टू पॉइंट फोर लाख। इसके बाद ए आर आ जाएगा, क्या हमारा ए आर है, एक्चुअल रेंट है पर मंथ तेईस हज़ार, तो तेईस हज़ार इंटू में बारह कर लो आप, तेईस हज़ार इंटू में बारह, टू सेवेंटी सिक्स। तो भैया आप सारी गलत हो गई कहानी, हमारा सीधा जी ए वी निकलेगा हमारा टू सेवेंटी सिक्स। इसमें से सबसे पहले क्या माइनस करेंगे, एम टी। एम टी में कहता है कि भैया हमारा municipal tax twenty percent of municipal value और municipal tax paid during the year fifty percent tax levied, मतलब जितना टैक्स आपका निकला था उसका पचास परसेंट ही पेड करा है हमने। तो ट्वेंटी परसेंट किसका निकालोगे, मैंने परसेंटेज बताया था म्युनिसिपल वैल्यू, तो ट्वेंटी परसेंट इसका निकालेंगे तो होता कितना है चालीस हजार, लेकिन इस चालीस को नहीं पेड किया, कितना पेड किया उसका भी फिफ्टी परसेंट यानी बीस हजार पेड किया, तो माइनस एम टी हो जाएगा हमारा ओनली ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज। तो एन ए वी निकल के आएगा हमारा कितना टू फिफ्टी सिक्स। इसमें से क्या माइनस करोगे twenty four A standard deduction, two fifty six का ट्वेंटी फोर ए स्टैंडर्ड डिडक्शन कितना आ जाएगा सेवेंटी सिक्स एट हंड्रेड। माइनस क्या कर दोगे अब ट्वेंटी फोर बी, जो कि समस्या आ गई कि लोन के बारे में बोला हुआ है। इसके साथ साथ दे रखा है एक्सपेंस ऑन रिपेयर नहीं लेना, इंश्योरेंस प्रीमियम नहीं लेना, क्योंकि इसके अलावा हमें क्या मिल चुका है थर्टी परसेंट मिल चुका है। कहता है आर हैड बोरोड एक लाख बीस हजार दस एक सात बीस को and construction of the partly was completed, sorry property was completed कब हो गया था अट्ठाईस दो दो हजार बाईस। तो भैया लोन जो लिया था मैंने वो लिया था एक सात दो हजार बीस, तो 20 से 31 3 2021 तक मेरा घर कंप्लीट नहीं हुआ, और इसके बाद आ जाता है हमारा 1 4 2021 से लेके 31 3 2022, लेकिन घर इसी साल 28 तारीख को कंप्लीट हो गया था, 28 2 को कंप्लीट हो गया था। जो जिस साल मेरा घर कंप्लीट हुआ था इस साल तो मेरा पीसीपी होगा ही नहीं, पीसीपी कितना माना जाएगा, सिर्फ ये वाला माना जाएगा। तो यहाँ से यहाँ टाइम अगर कैलकुलेट करते हो, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, तो 9 मंथ का यहाँ पे क्या बनेगा हमारा पीसीपी। लोन अमाउंट है हमारा 12 लाख, तो 12 लाख का 9 मंथ का बना इंटू में टेन बाय हंड्रेड, और लगे हाथ में वन बाय फाइव भी कर देता हूँ, तो क्या आ जाएगा हमारा ए 12 लाख इंटू में टेन परसेंट डिवाइडेड बाय बारह इंटू में नाइन डिवाइडेड बाय फाइव, तो that is अठारह हज़ार रुपये आ गया। ये पीसीपी का इंटरेस्ट क्या आ गया हमारा eighteen thousand rupees. Current year में क्वेश्चन में नहीं बोला कि लोन आउटस्टैंडिंग है या नहीं, तो अजम्पशन लेंगे कि है। अजम्पशन क्या लेंगे, अब करंट ईयर का तो लोन आउटस्टैंडिंग है ही है, तो करंट ईयर का इंटरेस्ट क्या निकलेगा भैया, पूरे साल का ही निकल जाएगा। दस परसेंट बारह लाख का कितना हो जाता है, एक लाख बीस हजार, तो एक लाख बीस हजार और अठारह हजार। एज पर क्वेश्चन कुछ नहीं बोला तो हमेशा न्यू रिज्यूम के हिसाब से आपको निकालना है। तो क्योंकि हमारा एनएवी जीरो नहीं है तो न्यू रिज्यूम के हिसाब से हमें टैक्स का बेनिफिट मिल जाएगा। तो अठारह और एक बीस, एक लाख अड़तीस हजार माइनस कर दीजिए, ये आ जाएगा I H P. Two fifty six minus छिहत्तर आठ सौ माइनस वन थर्टी एट, तो ये आ गया फोर्टी वन टू हंड्रेड, ये आ गया हमारा इनकम फ्रॉम property. चेक करिए बुक में, ठीक है। सबसे बड़ा चैलेंज आप देखोगे पूरे क्वेश्चन में कुछ नहीं था, टफ कहां पे आया, इंटरेस्ट वाले पॉइंट पे। हर एक स्टूडेंट को क्वेश्चन क्लियर है, आपके बुक का ही क्वेश्चन है 5.9। अगर आपने बुक ले लिया है तो फिर 5.9 आप करेंगे, देख सकते हैं वहां पे। हाँ, बुक की कैलकुलेशन, जब मैंने आपको कैलकुलेशन समझा दिया तो प्लीज आप सब ना बुक की कैलकुलेशन को कई बार वो शॉर्टकट में करते हैं, तो वहां समझने की कोशिश करेंगे, फिर बोलेंगे ये किया है और मैंने नहीं बताया। आप फाइनल कर लीजिए और आंसर को चेक कर लीजिए, भैया टैली हो रहा है नहीं हो रहा, ये सिनेरियो रखिएगा। अगर वर्ड टू वर्ड सोचेंगे बुक से कि ऐसे लिखा था सर ने तो यहाँ वन बाई फाइव कर दिया, बुक में तो अलग से वन बाई फाइव कर रहा है, बुक में पीसीपी कैसे निकाला है, हमने कैसे निकाला, तो आंसर में आपको परेशान रहेंगे फिर आप। बताइए किसी स्टूडेंट को डाउट इसमें? Sir we had let out, that's why we took a whole amount of interest, right? बिल्कुल, क्योंकि let out था इसलिए। अगर ये let out नहीं होता, सेल्फ ऑक्यूपाइड होता, तो मैं इतना एफ आर वन पे जाता ही नहीं, सीधा लिखता एनएवी में जीरो, क्योंकि सेल्फ ऑक्यूपाइड में क्या हो जाता है जीरो। और क्योंकि ये न्यू रिज्यूम होता, बाय डिफॉल्ट में न्यू रिज्यूम, तो इंटरेस्ट सब किसी काम का नहीं है, यहां पे आएगा आपका जीरो।
हमेशा याद रखिएगा अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड वाला क्वेश्चन हुआ तो क्वेश्चन स्पेशली बोलेगा कि हमें ओल्ड रिजिम से निकालना है, क्योंकि उसे पता है कि अगर ये वाला पार्ट रहा तो इसके अकॉर्डिंग ये वाला सारा हो जाएगा। हेलो, हाँ जी, निक, निकल रहे हैं, चलिए मैं की को भेज के फिर क्लोज करता हूँ मैं। तो वहाँ नीचे गेट खुला हुआ है? अच्छा अच्छा है मेरे पापा, ठीक है चलिए ठीक है। सर मैंने लेट ज्वाइन किया है, एक बार रिवाइज कर दीजिए। रिवाइज के लिए तो देखो पूरा <laughs> शिवानी आपने लेट ज्वाइन किया है, आधे घंटे बाद क्लास आ जाएगा, फिर आपको शुरू से देखना पड़ेगा, क्योंकि हमने सिर्फ एक ही टॉपिक किया है इतने लंबे समय में, एक घंटे में एक टॉपिक हुआ है। इसके बाद तो मैं सिर्फ क्वेश्चंस प्रैक्टिस, जैसे ये क्वेश्चन मैंने दिखाया, ऐसे थोड़े से ज़्यादा लिखे हुए क्वेश्चन होंगे, थोड़े से टफ होंगे, थोड़े से टेन ईयर के क्वेश्चन होंगे, तो मैं बहुत बेसिकली सिंपली क्या करूँगा, मैं आपके सारे क्वेश्चन फटाफट दिखाऊंगा और मैं करके दिखाता जाऊंगा आंसर, ताकि आपके मैच हो जाए। इसमें बस वैकेंसी वाला केस पेंडिंग है, अभी मैंने रखा हुआ है अनरियलाइज रेंट वाला, वो वाला एक बार और सीखना पड़ेगा हमें यहाँ। Sir can you tell again interest current year? Current year का इंटरेस्ट कैसे निकला है, क्योंकि लोन इतने का था और लोन का जो ब्याज था टेन परसेंट था और लोन आउटस्टैंडिंग था, तो करंट ईयर जो बनता था मेरा वो कौन सा बनता था, अगर हमें निकालना है कब के लिए 2024-25, तो हमारा बनेगा 23-24। 23-24 में घर तो बना नहीं, उससे पहले बन गया, तो ये पूरे साल मेरा लोन तो रहा ही, तो करंट ईयर का मैंने सीधा सीधा एक बीस का इंटू में टेन परसेंट, सॉरी बारह लाख का टेन परसेंट निकाल दिया, जो कि बन गया हमारा एक लाख बीस हजार। सर क्वेश्चन फिर भी बिता दो।
हाँ वो टॉपिक रह गया है, वो मैं डाल दूंगा रिकॉर्ड करके, पंद्रह अगस्त वाले दिन मैं डालूंगा। रह गया छोटा सा ही आधे घंटे का टॉपिक है वो। देखिए किसी को डाउट है तो। आ, सर वो सितंबर तक था, सितंबर तक था तो सितंबर तक जो था ये सितंबर तक कहाँ था, ये तो जुलाई है, आप सितंबर कौन सी बात कर रहे हैं पता नहीं मुझे। मेंशन इकतीस सात सौ, हाँ इकतीस सात तक था, तो इकतीस सात तो पिछला साल हो गया, अभी समझा है ना, इकतीस सात हमारा क्या हो गया था पिछले साल, और पिछले साल रिटर्न जा चुकी होगी, तो हमें पिछले साल को थोड़ी ना देखना है, करंट ईयर में हमें करंट ईयर का देखना है। और जिस साल हमारा घर कंप्लीट हुआ उस साल पीसीपी कैलकुलेट नहीं होगा, उससे जस्ट बिफोर इकतीस मार्च होगा, वहां से पीसीपी कैलकुलेट होगा। फर्स्ट एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं, फर्स्ट एग्जाम्पल में क्या था भाई बताइए, इसमें क्या था बताइए, क्या था आपका, क्लियर नहीं हुआ मुझे क्वेरी। सर इसे भी पहले, इससे भी पहले, हाँ इससे पहले ये वाला था, बताइए। तीस नौ को यहाँ पे लोन रीपेमेंट हो गया था, लोन खत्म हो गया था, इसलिए करंट ईयर का हमने सिर्फ और सिर्फ सिक्स मंथ का निकाला था, और बाकी आने वाले जितने भी क्वेश्चन थे उसमें लोन का रीपेमेंट नहीं हुआ था, उन सभी के अंदर हमने लोन को आउटस्टैंडिंग रखा था पूरे पूरे साल तक। बताइए।
पाँच मंथ होगा, पाँच मंथ कैसे होगा? तीस सितंबर होता है ना, तीस नौ, देखो अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर पूरा ही हो गया ना, तीस तारीख को लोन दिया तो ब्याज पूरा ही हो जाएगा टिल फर्स्ट अगस्त। भाई अगस्त कहाँ से जोड़ रहे हो, यहाँ तो घर बना था इस वाले टाइम पे, समझो इस समय पे ना आपका हाउस का कंप्लीशन हुआ था, लोन का नहीं। लोन का कंप्लीशन का डेट ये लिखा है मैंने ऊपर, तो लोन का इंटरेस्ट जो कैलकुलेट होगा वो यहाँ से यहाँ तक का होगा, और घर कंप्लीशन से लोन का कोई लेना देना नहीं होता। ठीक है अनन्या, किसी और स्टूडेंट का कोई डाउट? ओके कोई बात नहीं, एक इकतीस आपको लग रहा था, ठीक है ठीक है ठीक है, इट्स क्लियर। चलिए आइए, एक ये होमवर्क में दूँगा मैं, टेन मंथ का रेंट है, होमवर्क में करिएगा। इसमें इंटरेस्ट देखो, कई बार ऐसा भी आ जाता है, एग्जामिनर मेहरबान होता है, पूरा कैलकुलेट करके दे देता है, तब तो कुछ करना ही नहीं है, सीधा माइनस करना है आपको, ठीक है। इन क्वेश्चनों में मुझे पता है आपको थोड़े डाउट्स आ सकते हैं, लेकिन दैट्स मैं होमवर्क दे रहा हूं ताकि आप थोड़े से कुछ डाउट आएंगे तो मैं क्लियर करूंगा, बाकी फिर मैं क्लास में करूंगा। कितने एग्जाम्पल इसमें देखना बुक में, कितने इलिस्ट्रेशन है टोटल? बीस पच्चीस होंगे मेरे ख्याल लगता है। इलिस्ट्रेशन देखना, चौबीस है, पच्चीस है, और हमें बारह पे। हाँ ठीक है, दो क्लास में कर लेंगे ये सारा, क्योंकि ये इतने लेंदी नहीं है जैसे कि कॉस्ट अकाउंट के अंदर बड़े लंबे लंबे क्वेश्चन होते हैं। इसके अंदर तो क्या है, फटाफट इस क्वेश्चन को भी करूं तो तीन कॉलम खींचा, एफएम के जैसा सवाल छोटे हैं, लेकिन जिस बच्चे को अब कोई बच्चा ऐसा अगर मेरे से ना एक सवाल जरूर पूछता है कि सर income tax practical subject है या थियोरेटिकल, इसका जवाब ही नहीं होता मेरे पास, क्योंकि मान लो आपको सारे प्रोविजन थर्टी परसेंट वाला रूल नहीं पता, आपको म्युनिसिपल टैक्स का रूल नहीं पता, थ्योरी नहीं पता अगर उसका, तो क्या आप कर लोगे प्रैक्टिकल को सॉल्व? नहीं कर सकते। यानी आपको थ्योरी पता होना बहुत जरूरी है, देन प्रैक्टिकल सॉल्व कर पाओगे आप इसमें। तो आज की क्लास में सिर्फ ये, आप ये भी ट्राई कर सकते हैं, वैसे वैकेंसी वाला है होमवर्क के लिए, बाकी दो क्वेश्चन दिया है। आज की क्लास यहीं पे स्टॉप करते हैं।